हम इंडियंस के घरों में रोटी, चपाती या फुल्का, इनके बिना लंच हो या डिनर दोनों ही पूरे नहीं हो सकते हैं, क्योंकि रोटी हमारी इंडियन थाली का एक अहम हिस्सा है। आपको जान के ये हैरानी होगी कि पहले के समय हमारे यहाँ गेहूं के अलावा bajra, मक्का, जौ, ज्वार और ragi जैसे कई अनाजों के आटे से बनी रोटियां बनाई और खाई जाती थी, लेकिन अब सिर्फ गेहूं के आटे से बनी रोटियां ही खाई जाती हैं। ऐसे में क्या आपके दिमाग में भी कभी ये सवाल नहीं आया कि क्या गेहूं से बनी रोटियां या फूड प्रोडक्ट्स इतने हेल्दी होते हैं जिसकी वजह से अब हम बाकी अनाजों से बनी रोटियों को नहीं खाते हैं? क्या गेहूं के आटे से बनी रोटियां और फूड आइटम को किडनी पेशेंट खा सकते हैं? अगर गेहूं से जुड़े कई ऐसे सवाल आपके भी दिमाग में आते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए खास होने वाली है। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किडनी खराब होने के बाद पेशेंट गेहूं से बनी चीजों का सेवन करते हैं या नहीं करते। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। अब बिना समय गवाए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ये बात तो हम सब जानते हैं कि किडनी हमारे शरीर का एक अहम अंग है, इसलिए हमें किडनी का खास ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि किडनी से जुड़ी बीमारी होने के बाद पेशेंट को अपने खाने पीने की चीज़ों में थोड़ा सा परहेज करना पड़ता है। इसलिए अगर आप भी किडनी डिजीज से परेशान हैं तो आपने अपने डाइट में फल और हरी सब्जियों को ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अलावा बैलेंस क्वांटिटी में पानी एवं ड्रिंक्स का भी सेवन करना चाहिए, क्योंकि किडनी को हेल्दी रखने के लिए ज़रूरी होते हैं। इसके अलावा आपको रेगुलर एक्सरसाइज भी करनी चाहिए, ब्लड शुगर और ब्लड प्रेशर की नियमित जांच करवानी चाहिए, नमक का सेवन भी कम करना चाहिए, शराब और धूम्रपान जैसे चीज़ों से दूरी बनाए रखनी चाहिए। इसके अलावा गेहूं से बनी रोटी और ब्रेड जैसे फूड प्रोडक्ट का सेवन भी अधिक नहीं करना चाहिए, क्योंकि रोटी में फास्फोरस की मात्रा अधिक होती है, जिस वजह से गेहूं से बने फूड आइटम का ज्यादा सेवन करने से किडनी पेशेंट की हालत पहले से और भी ज्यादा खराब हो जाती है। यह वीडियो केवल सामान्य जानकारी के लिए है, यह किसी भी तरह से किसी दवा या इलाज का विकल्प नहीं हो सकता है। ज्यादा जानकारी के लिए हमेशा डॉक्टर से संपर्क करें। उम्मीद करते हैं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आपको ऐसे ही वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल पर आने वाली और भी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे चैनल की सभी नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।